जय हिंद। पत्थर के दीवार में पॉइंटिंग कैसे करें, पॉइंटिंग करने का बेनिफिट क्या होता है, सारा चीज़ हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के दबा दें। हाँ, आप इन दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलेगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि आखिर पॉइंटिंग हम लोग करते क्या हैं, इसका बेनिफिट क्या है और इसका पॉइंटिंग कितने प्रकार का होता है, कैसे करता है, उसको हम लोग लास्ट में देखते हैं। पहले इसका बेनिफिट देख लेते हैं। देखिए, पॉइंटिंग अगर पत्थर की दीवार में पॉइंटिंग करने का कई सारे बेनिफिट है। सबसे फर्स्ट अगर बेनिफिट की बात करेंगे तो आपकी आपकी दीवार में ब्यूटी आ जाएगी, मतलब निखर के अच्छा दिखेगा आपका दीवार। और ये एक बेनिफिट तो आपको ये होगा। दूसरी बेनिफिट ये है कि जो आपका दीवार जो बनाए हैं, जो वाल बनाए हैं आप पत्थर का, उसका लाइफ इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कैसे बढ़ जाएगा? देखिए, जब आप पॉइंटिंग नहीं करते, नॉर्मल सी आप मोटार भर के छोड़ देते हैं पत्थर के दीवार में, तो जब रेनी सीजन आता है तो उसमें बारिश लग लग कर लग लग कर वो जो आपका मोटार होता है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। जल्दी ख़राब हो जाएगा तो आपकी जो वाल का लाइफ लाइफ है वो डिक्रीज हो जाता है, कम हो जाता है। अगर आप पॉइंटिंग कर देते हैं तो दीवार की लाइफ बढ़ जाता है, क्योंकि अंदर में वो आपको पानी एक तो कम जाएगा, दूसरा आपको मालूम है कि आप पत्थर की दीवार बना रहे हैं तो अनसेप वाली पत्थर से बना रहे हैं, तो उसका जो मेनली जो ज्वाइंट होता है, हम लोग ज्वाइंट में ही पॉइंटिंग करते हैं ना, तो ज्वाइंट पर जो पॉइंटिंग होता है वो सबको बॉन्डिंग करके रखता है। दूसरी बेनिफिट ये होगा आपका दीवार मजबूत होगा। तीसरी बेनिफिट ये होगा कि आपका लॉन्ग लाइफ होगा दीवार, उसका लाइफ इंक्रीज हो जाएगा। और चौथा जो आपका ये होगा, आपका उसका दीवार का आपका ब्यूटी बढ़ जाएगा, मतलब खूबसूरती बढ़ जाएगा। उसको आप जैसे चाहे तो आप जो पॉइंटिंग आपका है, केवल पॉइंटिंग को अलग कलर कर सकते हैं और पत्थर का अलग कलर कर सकते हैं। देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, आपको इमेज शो कर रहा होगा, वहाँ से देखेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव थोड़ा सा लग हो जाता है। तो ये आपका बेनिफिट हो गया। अब हम लोग जानते हैं कि पत्थर का पत्थर के दीवार में कितने प्रकार से पॉइंटिंग कर सकते हैं। देखिए, पत्थर के दीवार में आप दो प्रकार से पॉइंटिंग कर सकते हैं। एक पॉइंटिंग होता है फ्लश पॉइंटिंग, जिसको रेसा पॉइंटिंग भी कहा जाता है। फ्लश पॉइंटिंग मीन्स जो आपका लेटर सपोज आपका एक पत्थर है, इस प्रकार से, इस प्रकार से एक पत्थर है और दूसरे पत्थर आप इस प्रकार से लगाए होंगे, ऐसा ऐसा लगाए होंगे, और इसमें आपका मोटार फिल होगा, इसमें आपका मोटार फिल हुआ होगा, इसमें आपका मोटार होगा। अब इस पे जब पॉइंटिंग आप करते हैं ना, तो पॉइंटिंग जब करते हैं तो इसको कवर कर देते हैं, इस प्रकार से फ्लश पॉइंटिंग होता है ना, इस प्रकार से ना कवर हो जाता है ऐसा, इतना पतला सा पट्टा लगभग डेढ़ डेढ़ दो इंच का, पौने दो इंच का पॉइंटिंग होता है, जो ये पूरा ज्वाइंट को ना कवर करके रखता है। जैसे एक प्रकार से जैसे सपोज कि अगर कोई किसी भी गाड़ी पे अगर किसी सामान रख रहे हैं, उसको रस्सी से बांधना है तो उसको पकड़ के रखता है, तो सिर्फ वही काम यहाँ पे करता है, इसको पकड़ के रखता है यहाँ पे ये पॉइंटिंग। इस प्रकार जितने भी दीवार, लेटर सपोज यहाँ पे कोई पत्थर है, ऐसा। तो यह जब ये पॉइंटिंग होता है ना तो इस प्रकार से होता है। तो इसको यहाँ से जनरली यहाँ से इसको ऐसा पकड़ के रखता है, यहाँ से ऐसा मिला देते हैं, फिर ऐसा। जनरली इस इस प्रकार से पॉइंटिंग होता है। तो जो भी पत्थर होता है ना आपस में पकड़ के रखता है और अंदर में जो मोटार है ना, यहाँ पे जो मोटार फील हुआ है, इस मोटार के पास पानी भी नहीं जाता है आपका पॉइंटिंग कर देने से। तो बहुत सारी बेनिफिट होता है, ओके। और इसी को फ्लश पॉइंटिंग बोलते हैं। सेकेंड जो पॉइंटिंग होता है उसको हम लोग बोलते हैं sunk pointing. Sunk pointing means that कि अगर दो पत्थर आप लगाए हैं तो दो पत्थर के बीच से मोटार लगभग पौने एक इंच के आसपास, हाफ इंच के आसपास मोटार निकाल लेते हैं। मोटार निकालने के बाद हम लोग सीमेंट का पेस्ट बनाते हैं डॉक्टर फिक्स डालकर, जो आपका कंक्रीट में मिलाया जाता है वो डालकर उससे हम लोग पेस्ट से उसको फिनिश कर देते हैं, स्मूथ बना देते हैं, ताकि देखने में लुक वाइज अच्छा हो जाएगा और आपका पॉइंटिंग भी हो जाएगा। अगर बात करेंगे सर दोनों फ्लश पॉइंटिंग और संक पॉइंटिंग में से कौन सा ज़्यादा अच्छा है, कौन सा हमारे दीवार को ज़्यादा मजबूती देगा, तो ऑब्वियसली बात हम कहेंगे तो ये फ्लश पॉइंटिंग आपको ज़्यादा मजबूती देगा क्योंकि ये ऊपर से होता है। संक पॉइंट करेंगे तो अंदर से रहेगा, तो जनरली वो खूबसूरती के लिए ही किया जाता है, उसमें स्ट्रॉन्ग वाले स्ट्रॉन्ग वाले पॉइंट ऑफ व्यू से तो कम हो, हो जाता है, लेकिन फ्लश पॉइंटिंग ज़्यादा आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू से ये दिया रहता है। तो आई होप चीज़ें आपको क्लियर हो गया होगा कि फ्लश हम पत्थर की दीवार में पॉइंटिंग करने का हमको क्या बेनिफिट है, क्या फ़ायदे, क्या हानि है और कैसे करेंगे, वो भी आप ट्रेंड हो गए होंगे हमारा जो वीडियो चल रहा था साइड में वो देखकर। तो अगर वीडियो आपका चीज़ें आपको क्लियर हो गया है तभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक कर दे, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के दबा दे। हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलिए हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks, love you all.